रामधारी सिंह दिनकर, हिंदी भाषा के कवि, लेखक एवं निबंधकार, 1908, 1974। रामधारी सिंह दिनकर, 23 सितंबर 1908, 24 अप्रैल 1974, हिंदी के एक प्रमुख लेखक, कवि व निबंधकार थे। वे आधुनिक युग के श्रेष्ठ वीर रस के कवि के रूप में स्थापित है। राष्ट्रवाद अथवा राष्ट्रीयता को इनके काव्य की मूल भूमि मानते हुए इन्हें युग-चारण व काल के चारण की संज्ञा दी गई है। सामान्य तथ्य रामधारी सिंह दिनकर, जन्म प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 22 मई 2015 को नई दिल्ली में राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर के कार्यों की स्वर्ण जयंती समारोह में। दिनकर स्वतंत्रता पूर्व एक विद्रोही कवि के रूप में स्थापित हुए और स्वतंत्रता के बाद राष्ट्रकवि के नाम से जाने गए। वे छायावादोत्तर कवियों की पहली पीढ़ी के कवि थे। एक ओर उनकी कविताओं में ओज, विद्रोह, आक्रोश और क्रांति की पुकार है तो दूसरी ओर कोमल शृंगारिक भावनाओं की अभिव्यक्ति है। इन्हीं दो प्रवृत्तियों का चरम उत्कर्ष हमें उनकी कुरुक्षेत्र और उर्वशी नामक कृतियों में मिलता है। जीवनी दिनकर जी का जन्म 24 सितंबर 1908 को बिहार के बेगूसराय जिले के सिमरिया गांव में हुआ था। उन्होंने पटना विश्वविद्यालय से इतिहास राजनीति विज्ञान में बीए किया। उन्होंने संस्कृत, बांग्ला, अंग्रेजी और उर्दू का गहन अध्ययन किया था। बीए की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद वे एक विद्यालय में अध्यापक हो गए। 1934 से उन्नीस तक बिहार सरकार की सेवा में सब रजिस्ट्रार और प्रचार विभाग के उपनिदेशक पदों पर कार्य किया। 1950 से उन्नीस सौ बावन तक लंगट सिंह कॉलेज मुजफ्फरपुर में हिंदी के विभागाध्यक्ष रहे। भागलपुर विश्वविद्यालय के उपकुलपति के पद पर उन्नीस से 1965 के बीच कार्य किया और उसके बाद भारत सरकार के हिंदी सलाहकार बने। उन्हें पद्म विभूषण की उपाधि से भी अलंकृत किया गया। उनकी पुस्तक संस्कृति के चार अध्याय के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार तथा उर्वशी के लिए भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया। अपनी लेखनी के माध्यम से वह सदा अमर रहेंगे। द्वापर युग की ऐतिहासिक घटना महाभारत पर आधारित उनके प्रबंध काव्य कुरुक्षेत्र को विश्व के सौ सर्वश्रेष्ठ काव्यों में चौहत्तरवां स्थान दिया गया। उन्नीस में देश स्वाधीन हुआ और वह बिहार विश्वविद्यालय में हिंदी के प्राध्यापक व विभागाध्यक्ष नियुक्त होकर मुजफ्फरपुर पहुंचे। उन्नीस सौ बावन में जब भारत की प्रथम संसद का निर्माण हुआ तो उन्हें राज्यसभा का सदस्य चुना गया और वह दिल्ली आ गए। दिनकर 12 वर्ष तक संसद सदस्य रहे। बाद में उन्हें सन 1964 से उन्नीस सौ पैंसठ तक भागलपुर विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया। लेकिन अगले ही वर्ष भारत सरकार ने उन्हें 1965 से 1971 ई तक अपना हिंदी सलाहकार नियुक्त किया और वो फिर दिल्ली लौट आए। फिर तो ज्वार उमरा और रेणुका, हुनकार, रसवंती और द्वंद्व गीत रचे गए। रेणुका और हुनकार की कुछ रचनाएं यहाँ वहां प्रकाश में आईं और अंग्रेज प्रशासकों को समझते देर न लगी कि वे एक गलत आदमी को अपने तंत्र का अंग बना बैठे हैं और दिनकर की फाइल तैयार होने लगी। बात बात पर कैफियत तलब होती और चेतावनियां मिला करती। चार वर्ष में 22 बार उनका तबादला किया गया।
रामधारी सिंह दिनकर स्वभाव से सौम्य और मृदुभाषी थे, लेकिन जब बात देश के हित अहित की आती थी तो वह बेबाक टिप्पणी करने से कतराते नहीं थे। रामधारी सिंह दिनकर ने ये तीन पंक्तियाँ पंडित जवाहरलाल नेहरू के खिलाफ संसद में सुनाई थी, जिससे देश में भूचाल मच गया था। दिलचस्प बात यह है कि राज्यसभा सदस्य के तौर पर दिनकर का चुनाव पंडित नेहरू ने ही किया था। इसके बावजूद नेहरू की नीतियों की मुखालफत करने से वे नहीं चूके। देखने में देवता सदृश्य लगता है, बंद कमरे में बैठकर गलत हुक्म लिखता है। जिस पापी को गुण नहीं गोत्र प्यारा हो समझो उसी ने हमें मारा है। उन्नीस सौ बासठ में चीन से हार के बाद संसद में दिनकर ने इस कविता का पाठ किया जिससे तत्कालीन प्रधानमंत्री नेहरू का सिर झुक गया था। ये घटना आज भी भारतीय राजनीति के इतिहास की चुनिंदा क्रांतिकारी घटनाओं में से एक है। रे रोक युधिष्ठिर को न यहाँ जाने दे उनको स्वर्ग धीर। फिरा दे हमें गांडीव गदा लौटा दे अर्जुन भीम वीर। इसी प्रकार एक बार तो उन्होंने भरी राज्यसभा में नेहरू की ओर इशारा करते हुए कहा, क्या आपने हिंदी को राष्ट्रभाषा इसलिए बनाया है ताकि 16 करोड़ हिंदी भाषियों को रोज अपशब्द सुनाए जा सके? ये सुनकर नेहरू सहित सभा में बैठे सभी लोग सुन रह गए थे। किस्सा 20 जून उन्नीस सौ बासठ का है। उस दिन दिनकर राज्यसभा में खड़े हुए और हिंदी के अपमान को लेकर बहुत सख्त स्वर में बोले। उन्होंने कहा, देश में जब भी हिंदी को लेकर कोई बात होती है तो देश के नेतागण ही नहीं बल्कि कथित बुद्धिजीवी भी हिंदी वालों को अपशब्द कहे बिना आगे नहीं बढ़ते। पता नहीं इस परिपाटी का आरंभ किसने किया है, लेकिन मेरा ख्याल है कि इस परिपाटी को प्रेरणा प्रधानमंत्री से मिली है। पता नहीं तेरह भाषाओं की क्या किस्मत है कि प्रधानमंत्री ने उनके बारे में कभी कुछ नहीं कहा, किंतु हिंदी के बारे में उन्होंने आज तक कोई अच्छी बात नहीं कही। मैं और मेरा देश पूछना चाहते हैं कि क्या आपने हिंदी को राष्ट्रभाषा इसलिए बनाया था ताकि 16 करोड़ हिंदी भाषियों को रोज अपशब्द सुनाए? क्या आपको पता भी है कि इसका दुष्परिणाम कितना भयावह होगा? ये सुनकर पूरी सभा सन्न रह गई। ठसाठस भरी सभा में भी गहरा सन्नाटा छा गया। यह मुर्दा चुप्पी तोड़ते हुए दिनकर ने फिर कहा, मैं इस सभा और खासकर प्रधानमंत्री नेहरू से कहना चाहता हूँ कि हिंदी की निंदा करना बंद किया जाए। हिंदी की निंदा से इस देश की आत्मा को गहरी चोट पहुँचती है। प्रमुख कृतियाँ उन्होंने सामाजिक और आर्थिक समानता और शोषण के खिलाफ कविताओं की रचना की। एक प्रगतिवादी और मानववादी कवि के रूप में उन्होंने ऐतिहासिक पात्रों और घटनाओं को ओजस्वी और प्रखर शब्दों का ताना बाना दिया। उनकी महान रचनाओं में रश्मिरथी और परशुराम की प्रतीक्षा शामिल है। उर्वशी को छोड़कर दिनकर की अधिकतर रचनाएँ वीर रस से ओतप्रोत है। भूषण के बाद उन्हें वीर रस का सर्वश्रेष्ठ कवि माना जाता है। ज्ञानपीठ से सम्मानित उनकी रचना उर्वशी की कहानी मानवीय प्रेम, वासना और संबंधों के इर्द गिर्द घूमती है। उर्वशी स्वर्ग परित्यक्ता एक अप्सरा की कहानी है। वहीं कुरुक्षेत्र महाभारत के शांति पर्व का कविता रूप है। ये दूसरे विश्वयुद्ध के बाद लिखी गई रचना है। वहीं सामधेनी की रचना कवि के सामाजिक चिंतन के अनुरूप हुई है। संस्कृति के चार अध्याय में दिनकर जी ने कहा कि सांस्कृतिक, भाषाई और क्षेत्रीय विविधताओं के बावजूद भारत एक देश है, क्योंकि सारी विविधताओं के बाद भी हमारी सोच एक जैसी है।
विस्तृत दिनकर साहित्य सूची नीचे दी गई है। काव्य एक, बारदोली विजय संदेश 1928। दो, प्रणभंग एक नौ दो नौ, तीन, रेणुका एक नौ तीन पाँच, चार, हुनकार उन्नीस सौ अड़तीस।
पाँच, रसवंती उन्नीस सौ उनतालीस। छह, द्वंद्वगीत उन्नीस सौ चालीस। सात, कुरुक्षेत्र उन्नीस सौ छियालीस।
आठ, धूप छाह एक नौ चार सात, नौ, सामधेनी एक नौ चार सात, एक शून्य, बापू उन्नीस सौ सैंतालीस।
ग्यारह, इतिहास के आँसू उन्नीस सौ इक्यावन। बारह, धूप और धुआँ उन्नीस सौ इक्यावन। तेरह, मिर्च का मजा उन्नीस सौ इक्यावन। चौदह, रश्मिरथी उन्नीस सौ बावन। पंद्रह, दिल्ली उन्नीस सौ चौवन। सोलह, नीम के पत्ते उन्नीस सौ चौवन। सत्रह, नील कुसुम उन्नीस सौ पचपन। अठारह, सूरज का ब्याह उन्नीस सौ पचपन।
उन्नीस, चक्रवाल एक नौ पाँच छः, दो शून्य, कवि श्री एक नौ पाँच सात, दो एक, सीपी और शंख उन्नीस सौ सत्तावन। बाईस, नए सुभाषित एक नौ पाँच सात, दो तीन, लोकप्रिय कवि दिनकर उन्नीस सौ साठ। चौबीस, उर्वशी एक नौ छः एक, दो पाँच, परशुराम की प्रतीक्षा उन्नीस सौ तिरसठ। छब्बीस, आत्मा की आँखें एक नौ छः चार, दो सात, कोयला और कवित्व उन्नीस सौ चौसठ। अट्ठाईस, मृत्यु तिलक उन्नीस सौ चौसठ और उनतीस, दिनकर की सूक्तियाँ उन्नीस सौ चौसठ। तीस, हारे को हरिनाम एक नौ सात शून्य, तीन एक, संचिता एक नौ सात तीन, तीन दो, दिनकर के गीत उन्नीस सौ तिहत्तर। तैंतीस, रश्मिलोक एक नौ सात चार, तीन चार, उर्वशी तथा अन्य श्रृंगारिक कविताएँ उन्नीस सौ चौहत्तर। गद्य पैंतीस, मिट्टी की ओर उन्नीस सौ छियालीस तीन छह, चित्तौड़ का साका उन्नीस सौ अड़तालीस। सैंतीस, अर्धनारीश्वर उन्नीस सौ बावन अड़तीस, रेती के फूल उन्नीस सौ चौवन उनतालीस, हमारी सांस्कृतिक एकता उन्नीस सौ पचपन। चालीस, भारत की सांस्कृतिक कहानी उन्नीस सौ पचपन इकतालीस, संस्कृति के चार अध्याय उन्नीस सौ छप्पन। बयालीस, उजली आग उन्नीस सौ छप्पन तैंतालीस, देश विदेश उन्नीस सौ सत्तावन चौवालीस, राष्ट्रभाषा और राष्ट्रीय एकता उन्नीस सौ पचपन। पैंतालीस, काव्य की भूमिका उन्नीस सौ अट्ठावन छियालीस, पंत प्रसाद और मैथिली शरण उन्नीस सौ अट्ठावन। सैंतालीस, वेणुवन उन्नीस सौ अट्ठावन अड़तालीस, धर्म, नैतिकता और विज्ञान उन्नीस सौ उनहत्तर। उनचास, व्हाट पीपल उन्नीस सौ इकसठ पचास, लोकदेव नेहरू उन्नीस सौ पैंसठ इक्यावन, शुद्ध कविता की खोज उन्नीस सौ छियासठ। बावन, साहित्य मुखी उन्नीस सौ अड़सठ तिरपन, राष्ट्रभाषा आंदोलन और गांधी जी उन्नीस सौ अड़सठ। चौवन, हे राम उन्नीस सौ अड़सठ पचपन, संस्मरण और श्रद्धांजलियाँ उन्नीस सौ सत्तर।
छप्पन, भारतीय एकता उन्नीस सौ इकहत्तर सत्तावन, मेरी यात्राएँ उन्नीस सौ इकहत्तर अट्ठावन, दिनकर की डायरी उन्नीस सौ तिहत्तर। उनसठ, चेतना की शिला उन्नीस सौ तिहत्तर साठ, विवाह की मुसीबतें उन्नीस सौ तिहत्तर। इकसठ, आधुनिकता बोध उन्नीस सौ तिहत्तर निबंध संग्रह मिट्टी की ओर एक नौ चार छह ई शून्य। अर्धनारीश्वर उन्नीस सौ बावन ई शून्य रेती के फूल एक नौ पाँच चार ई शून्य, हमारी संस्कृति एक नौ पाँच छह ई शून्य। वेणुवन एक नौ पाँच आठ ई शून्य, उजली आग एक नौ पाँच छह ई शून्य, राष्ट्रभाषा और राष्ट्रीय एकता एक नौ पाँच आठ ई शून्य। धर्म नैतिकता और विज्ञान एक नौ पाँच नौ ई शून्य, what people एक नौ छह एक ई शून्य, साहित्य मुखी एक नौ छह आठ ई शून्य। आधुनिकता बोध एक नौ सात तीन ई शून्य। अन्य लेखकों के विचार आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा था, दिनकर जी अहिंदी भाषियों के बीच हिंदी के सभी कवियों में सबसे ज्यादा लोकप्रिय थे और अपनी मातृभाषा से प्रेम करने वालों के प्रतीक थे। हरिवंश राय बच्चन ने कहा था, दिनकर जी को एक नहीं बल्कि गद्य, पद्य, भाषा और हिंदी सेवा के लिए अलग अलग चार ज्ञानपीठ पुरस्कार दिए जाने चाहिए। रामवृक्ष बेनीपुरी ने कहा था, दिनकर जी ने देश में क्रांतिकारी आंदोलन को स्वर दिया। नामवर सिंह ने कहा है, दिनकर जी अपने युग के सचमुच सूर्य थे। राजेंद्र यादव ने कहा था कि दिनकर जी की रचनाओं ने उन्हें बहुत प्रेरित किया। काशीनाथ सिंह के अनुसार दिनकर जी राष्ट्रवादी और साम्राज्य विरोधी कवि थे। रचनाओं के कुछ अंश किस भांति उठूं इतना ऊपर, मस्तक कैसे छू पाऊं मैं, ग्रीवा तक हाथ न जा सकते, उंगलियां न छू सकती ललाट वामन की पूजा किस प्रकार पहुंचे तुम तक मानव विराट, रे रोक युधिष्ठिर को न यहाँ, जाने दे उनको स्वर्ग धीर। पर फिरा हमें गांडीव गदा, लौटा दे अर्जुन भीम वीर, हिमालय से। क्षमा शोभती उस भुजन को, जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दंतहीन, विषहीन, विनीत, सरल हो, कुरुक्षेत्र से। पत्थर सी हो मांसपेशियां, लौहदंड भुजबल अभय, नस नस में हो लहर आग की, तभी जवानी पाती जय, रश्मिरथी से। हटो व्योम के मेघ पंथ से, स्वर्ग लूटने हम जाते हैं। दूध दूध वो वत्स तुम्हारा, दूध खोजने हम जाते हैं। सच पूछो तो सर में ही बसती है दीप्ति विनय की। संधि वचन संपूज्य उसी का, जिसमें शक्ति विजय की, सहनशीलता, क्षमा, दया को तभी पूजता जग है। बल का दर्प चमकता उसके पीछे जब जगमग है। दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम। रश्मिरथी, तृतीय सर्ग, भाग तीन। जब नाश मनुज पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। रश्मिरथी, तृतीय सर्ग, भाग तीन।
वैराग्य छोड़ बाहों की विभा संभालो, चट्टानों की छाती से दूध निकालो।
है रुकी जहां भी धार शिलाएं तोड़ो, पीयूष चंद्रमाओं का पकड़ निचोड़ो।
वीर से सम्मान। 1999 में भारत सरकार ने रामधारी सिंह दिनकर की स्मृति में डाक टिकट जारी किया।
दिनकर जी को उनकी रचना कुरुक्षेत्र के लिए काशी नागरी प्रचारिणी सभा, उत्तर प्रदेश सरकार और भारत सरकार से सम्मान मिला। संस्कृति के चार अध्याय के लिए उन्हें उन्नीस सौ उनसठ में साहित्य अकादमी से सम्मानित किया गया। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने उन्हें उन्नीस सौ उनसठ में पद्म विभूषण से सम्मानित किया।
भागलपुर विश्वविद्यालय के तत्कालीन कुलाधिपति और बिहार के राज्यपाल जाकिर हुसैन, जो बाद में भारत के राष्ट्रपति बने, ने उन्हें डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया। गुरु महाविद्यालय ने उन्हें विद्या वाचस्पति के लिए चुना। उन्नीस सौ अड़सठ में राजस्थान विद्यापीठ ने उन्हें साहित्य चूड़ामणि से सम्मानित किया। वर्ष 1972 में काव्य रचना उर्वशी के लिए उन्हें ज्ञानपीठ से सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ बावन में वे राज्यसभा के लिए चुने गए और लगातार तीन बार राज्यसभा के सदस्य रहे।
मरणोपरांत सम्मान 30 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को उनकी तेरहवीं पुण्यतिथि पर तत्कालीन राष्ट्रपति जैल सिंह ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। 1999 में भारत सरकार ने उनकी स्मृति में डाक टिकट जारी किया। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री प्रियरंजन दास मुंशी ने उनकी जन्म शताब्दी के अवसर पर रामधारी सिंह दिनकर व्यक्तित्व और कृतित्व पुस्तक का विमोचन किया। उनकी जन्म शताब्दी के अवसर पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उनकी भव्य प्रतिमा का अनावरण किया। कालीकट विश्वविद्यालय में भी इस अवसर को दो दिवसीय सेमिनार का आयोजन किया गया।